दुनिया पहले ही खतरनाक महामारी कोरोना वायरस से जूझ रही है। अभी उसका वैक्सीन भी बनकर तैयार नहीं हुआ है और ना ही अभी तक इस बीमारी से उभर पाए हैं। इसी बीच एक और वायरस की एंट्री ने लोगों की चिंता को बढ़ा दिया है। हाल ही में एक नए वैक्सीन की जानकारी सामने आई है। ये संक्रमण सैल्मोनेला नामक बैक्टीरिया से फैल रहा है। हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि ये वायरस अमेरिका के चौंतीस राज्यों में फैल भी चुका है। साथ ही 400 लोगों के संक्रमित होने की जानकारी भी सामने आई है। वहीं अमेरिका से लगे कनाडा में भी 50 लोगों को इस वायरस के चलते अस्पताल में भर्ती होना पड़ा। सभी जानते हैं कि कोरोना के सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले देशों में से एक अमेरिका भी है, जिसकी हालत काफ़ी ख़राब है। और ऐसे में नए वायरस का चौंतीस राज्यों में फैलना और 400 लोगों को संक्रमित करना एक चिंताजनक खबर है। अमेरिका की सबसे बड़ी स्वास्थ्य एजेंसी सीडीसी यानी Centre for Disease Control and Prevention ने इस वायरस को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। बता दें कि अमेरिका में कोरोना वायरस मरीजों की संख्या 50 लाख हो चुकी है, जिनमें से 25 लाख लोग ठीक हो चुके हैं। वहीं अब तक कोरोना वायरस से अमेरिका में कई मौतें भी हो चुकी है। इन सब परिस्थितियों के बीच प्याज से फैलने वाले सल्मोनेला नामक बैक्टीरिया से बने इस वायरस ने चिंता और भी बढ़ा दी है। अमेरिकी फ़ूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की माने तो सैल्मोनेला का संक्रमण अमेरिका के चौंतीस राज्यों में लाल प्याज से फैला है। सर्वप्रथम 19 जून 11 जुलाई के बीच इस मामले की पुष्टि हुई थी। धीरे धीरे इसमें बढ़ोतरी देखी गई। इसकी गंभीरता को समझते हुए सीडीसी ने प्याज सप्लायर थॉमसन इंटरनेशनल कंपनी के खिलाफ दिशा निर्देश जारी कर दिए कि और सप्लायर ने भी लाल, सफ़ेद, पीली और मीठी प्याज को मार्केट से वापस मंगा लिया है। लेकिन उनका कहना है कि इसकी जरा भी जानकारी उन्हें नहीं है कि उनके प्रोडक्ट से किसी तरह का संक्रमण फैल रहा था। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.